पुरी साहब, आज देश में बड़ी तेज़ी से शहरीकरण बढ़ रहा है। गाँव से लोग शहर की ओर आ रहे हैं एम्प्लॉयमेंट के कारण से ख़ास तौर से, और शहर में आने के बाद में पर्यावरण की भी समस्या होती है, प्रदूषण की भी समस्या होती है और सबसे ज़्यादा समस्या होती है आवास की। तो शहरों पर ये जो प्रेशर बढ़ रहा है आवास की दृष्टि से, उसको कैसे टॉलरेट करेंगे?
देखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत हम एक करोड़ अधिक आवास बनाने वाले हैं देश भर में। पर मैं आपको पहले दिल्ली का उदाहरण दे दूं, क्योंकि आपने पोल्यूशन की बात की, कंजेस्शन की बात की। हमारा जो लेटेस्ट सेंसस है वो 2011 का है। उसके अनुसार हमारी जो शहरी पॉपुलेशन है वो अब 30 प्रतिशत है, पर
और दो और 2050 तक ये 50 परसेंट होने वाली है।
50 परसेंट होने वाली है। हाँ। तो मैं पर मीनवाइल अब 2030 का हम टारगेट लेके चलते हैं। 2030 में 40 प्रतिशत होगी अर्बन पॉपुलेशन, और मैं समझता हूँ कोई 600 मिलियन हमारे जो देशवासी नागरिक हैं वो शहरों में रहेंगे। कुछ दो तीन महीने पहले लैंड पूलिंग की है, जिसमें जिनके पास लैंड पार्सल्स थे उनको पूल कर सकें। टाइटल उन्हीं के पास रहेगा, पर डीडीए उसमें मदद करेगी और हम उस लैंड को पूल करके और उस पर आवास बना पाएँ। मुझे उम्मीद है कि करीब 17 लाख घर अधिक वहाँ भी बन सकते हैं। एक रेंटल पॉलिसी लाएंगे। आपको मालूम है कई लोगों कई लोगों के पास आवास होते हैं, लैंडलॉर्ड्स, पर वो किराए पे नहीं देना चाहते। वो इसलिए नहीं, नहीं क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्चुअल सिस्टम है वो कई जगह में लागू नहीं है। तो मैं समझता हूँ आने वाले सालों में ये जो ट्रेंड है हाउसिंग शॉर्टेज का, this will be a thing of the past.